Hello friends, welcome to the GS Magnet. जैसा कि आज के इस सेशन में हम लोग जो आपका बिहार पुलिस मद्य निषेध का एग्जाम 14 मई के दिन होने वाला है, इस 14 मई के दिन आने वाले एक एक प्रश्न की उम्मीद लेकर के हम लोग आज के इस सेशन में यानी कि 100 प्रश्न को कवर करेंगे। ध्यान दीजिए, जो आपका यह 14 मई के दिन बिहार पुलिस मद्य निषेध यानी कि बिहार पुलिस मद्य निषेध का एग्जाम होने वाला है, तो आज आपका है 13 मई। क्या है? 13 मई, यानी कि कुछ दिन नहीं कुछ घंटा अब आपके एग्जाम में बचा हुआ है। और अंत समय रिवीजन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो आप सभी इस सेशन के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िए ताकि आप लोग का अंदाज़ा लग जाए कि आपका तैयारी किस लेवल तक पहुंच पाया है, क्या स्कोर आपका एग्जाम में रहेगा। ठीक है, इस सेशन के माध्यम से आपको पता लग जाएगा। और सेशन के एक एक प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, चूँकि सारे प्रश्न टाइपिंग किए हुए प्रश्न हैं और सिलेक्टेड प्रश्न हैं जो पिछले साल आपके यानी कि एग्जाम में प्रश्न पूछे गए थे बिहार पुलिस मद्य निषेध दोनों पाली, यानी कि देखिए 76 पद में भी आया था वैकेंसी, उसमें प्रश्न पूछे गए थे, और 365 में भी जो पूछा गया था प्रश्न, सारे प्रश्नों को संग्रहित करके इसके बेस पे जो भी प्रश्न बनने थे और बने हैं और आगे बनेंगे, सारे प्रश्न को हम सॉल्व कराने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो देखिए हम लोग अब प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, आएंगे अपने प्रश्नों पर। इससे पहले अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बिहार पुलिस मद्य निषेध के तुरंत बाद बिहार पुलिस का क्लास इस पे चालू हो जाएगा और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको थ्योरी और प्रैक्टिस सेट के साथ डेली सेशन चलाया जाएगा। ठीक है, तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और वीडियो को शुरू में ही लाइक कर दीजिए और सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे इस सेशन के साथ जुड़ सकें। ध्यान रहे कि हम लोग 100 प्रश्न इस वीडियो में कवर करेंगे, यानी कि एक एक प्रश्न आपके एग्जाम के लिए 14 मई के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। ठीक है, चलिए तो आप सभी लोग कमेंट में आंसर ज़रूर बताइएगा और लास्ट में अपना अपना स्कोर भी बताइएगा। ठीक है ना, तो चलिए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं और देख लीजिए आप सभी से पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। तो देख लीजिए आज के जो आपके प्रश्न रहने वाले हैं सेशन के, सारे प्रश्न टाइपिंग किए हुए हैं और एक एक प्रश्न आपके लिए सिलेक्टेड किया गया है, यानी कि सिलेक्ट किया गया है आप सभी के एग्जाम के लिए। पहला प्रश्न देख लीजिए, पूछ रहा है कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितना का अंतर है। देखिए आप सभी को पता होना चाहिए, जो कुल अंतर का बात किया जाए तो 5 घंटा कितना है, 30 मिनट, यानी कि 5.5 घंटा का क्या है अंतर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के दृष्टि से। ठीक है, देखिए दूसरा प्रश्न है आप सभी के लिए, ध्यान दीजिएगा। प्रश्न नंबर 2, प्रथम पंचवर्षीय योजना विकास के किस मॉडल पर आधारित थी। देखिए सारे प्रश्न को आप एक और ऑप्शन होगा नीचे देख लीजिए। चलिए तीन ही तीन ही ऑप्शन लग पाए हैं इसमें। चलिए तो आप सभी आंसर बताइए क्या होगा इस प्रश्न के लिए आंसर। तो देखिए पहली पंचवर्षीय योजना ये कि प्रथम पंचवर्षीय योजना जो थी यानी कि हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। किस पे? हेरोड डोमर मॉडल, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। और इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि थी 1951 से लेकर के छप्पन तक थी, ठीक है ना। इस बात को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न आप सभी लोगों के लिए है, देख लीजिए तीन नंबर, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रधान प्रावधान दिए गए हैं। देखिए पंचायती राज से संबंधित आपको भाग बताना है कौन सा है, तो ध्यान दीजिएगा कौन सा भाग हो जाएगा, तो संविधान का भाग कौन सा होगा जल्दी से आप सभी लोग बताइए। देखिए पंचायती राज से संबंधित जो आपका भाग हो जाएगा, ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, भाग नौ कौन सा संबंधित है, भाग नौ को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न क्या है आप सभी लोगों का, देखिए अगला प्रश्न है चार नंबर, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं। तो ध्यान दीजिएगा जो घोड़े के अवशेष मिले हैं ऑप्शन नंबर ए सुरकोटदा का नाम ध्यान रखिएगा। और सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है या हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है। और इस सभ्यता की खोज सर दयाराम साहनी ने 1921 में किया था, ठीक है ना। और ध्यान रखिएगा पिछले जो आपका तीन सौ पैंसठ के लिए यानी कि बिहार पुलिस का जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था कि सिंधु घाटी सभ्यता में जलाशय का प्रमाण किस स्थल से मिला है, तो धौलावीरा आप सभी लोग ध्यान रखिएगा इस प्रश्न को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, एक मैथ का प्रश्न है और इजी प्रश्न है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट इसको इसको क्या करते हैं, गलत करके आते हैं। प्रश्न पढ़िएगा, आप भी गलत कर दीजिएगा। तो मैंने सोचा कि इम्पोर्टेंट प्रश्न है, कहीं इस बार भी पुनः मतलब प्रश्न पूछ दे। पिछले साल इसे टाइप के प्रश्न पूछे गए थे, इसलिए एक टाइप के प्रश्न हम भी इस सेशन में लेकर के आए हुए हैं। देखिए फाइव नंबर जो प्रश्न है कि 20 लोग एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, कुल कितने हैंड शेक होंगे। देखिए ऐसे प्रश्न को ज्ञात करने के लिए आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि इसके लिए हम लोग एक फार्मूला का यूज करते हैं, जिस फार्मूला का नाम है n into n minus one, n into n minus one बटा कितना हो जाएगा टू। इस फार्मूला को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। और देखिए इस फार्मूला के सहायता से हम लोग क्या कर सकते हैं, यानी कि हैंडसेट की संख्या को बता सकते हैं। और एन क्या है, तो वही लोगों की संख्या है जो हाथ मिलाते हैं। तो ये बीस हो जाएगा इंटू बीस माइनस कितना वन हो जाएगा बट्टा कितना हो जाएगा टू।
अब इसको कटाइएगा तो ये दस बार में जाएगा और यहाँ से कितना बीस में से एक गया तो क्या आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा, और इस दस से गुणा कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ नब्बे आ जाएगा। तो कुल हेड यानी कि हैंड शेक की संख्या कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी एक सौ नब्बे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आप सभी को बताना है छः नंबर, यानी कि वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जो भारतीय यानी कि संविधान में वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या का बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि बारह। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे प्रश्न के लैंग्वेज को समझिएगा, यानी कि अगर आपसे प्रश्न पूछ दे कि मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी थी तो आप सभी का जवाब आठ आना चाहिए। चूँकि चार अनुसूची संसद ने संशोधन करके जोड़ा है, जिसमें से आपका है नौवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची और ग्यारहवीं अनुसूची और बारहवीं अनुसूची, ठीक है ना। इसमें जो भूमि संबंधित प्रथम संविधान संशोधन हुआ था उसको जोड़ा गया था। दसवीं अनुसूची में दल बदल अधिनियम को जोड़ा गया है। ग्यारहवीं में आपका पंचायती राज है और बारहवीं में क्या है, यानी कि नगर पंचायत का उल्लेख है, ठीक है ना। तो इस बात को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोगों के लिए सात नंबर, यानी कि दूसरी योजना ने किसको प्राथमिकता दी थी। देखिए दूसरी योजना जो थी, जो प्राथमिकता दी थी, ध्यान रखना होगा आप सभी को, भारी उद्योग को। किसको? भारी उद्योग। ऑप्शन नंबर आप सभी लोग यानी कि सी को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आप सभी लोगों को बताना है आठ नंबर, राज्य पुनर्गठन आयोग, सॉरी देखिए प्रश्न को पढ़िए, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था। देखिए यह जो गठन हुआ था ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, ठीक है ना। और देखिए इस गठ यानी कि इस कमेटी के जो अध्यक्ष थे आप सभी लोग ध्यान रखिएगा कौन थे, फजल अली थे। कौन थे? फजल अली थे, ठीक है ना। और सबसे यानी कि भाषाई आधार पर सर्वप्रथम यानी कि यानी कि गठित राज्य आपसे पूछ लिया जाए तो आंध्र प्रदेश का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, जो तेलुगु भाषा के आधार पर क्या बना था, यानी कि इसका यानी कि गठन किया गया था, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर केवल राज्य पुनर्गठन आयोग का बात कर रहा है तो उन्नीस सौ तिरपन आप सभी ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, आप सभी से क्या पूछा जा रहा है। आप सभी से पूछा जा रहा है कि देखिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी। देखिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा यानी कि जो आपका ऑप्शन नंबर सी ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज्य का उल्लेख है और पंचायती राज्य में कुल अट्ठाईस यानी कि विषयों की चर्चा किया गया, यानी कि अट्ठाईस विषय यानी कि इसके अंतर्गत काम यानी कि अट्ठाईस विषय पर काम कर सकता है कौन, यानी कि पंचायती राज, ठीक है ना। इस बात को ध्यान रखिएगा। और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत ध्यान रखिएगा कब हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई जो नगर पालिका से संबंधित है, ठीक है ना। और नगर पालिका के लिए अठारह विषय इसमें प्रदान किए गए हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा।
चलिए अगला प्रश्न आप सभी लोगों से 10 नंबर पूछा जा रहा है, भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई बताना है। देखिए भारत के उत्तर से दक्षिण की लंबाई, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर आप सभी लोग, ये क्या हो गया, यानी कि ये पूरब होता है और ये क्या होता है, पश्चिम होता है, ठीक है ना। और ध्यान रखिएगा हाई उत्तर होता है, हाई क्या होता है, दक्षिण होता है, ठीक है। तो आप सभी को बताना है कि भारत के उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितना है। देखिए ये जो लंबाई है आप सभी लोग ध्यान रखिएगा 3214 किलोमीटर है। कितना है, 3214 किलोमीटर। और बात किया जाए पश्चिम से पूरब की लंबाई, तो ध्यान रखिएगा 2933 किलोमीटर। कितना, 2933 किलोमीटर। तो ऑप्शन नंबर बी को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि उत्तर से दक्षिण कितना है, तो आप सभी 3214 किलोमीटर बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी के लिए 11 नंबर। देखिए 11 नंबर प्रश्न आपसे पूछ लिया जा रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित किया कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का क्या है, संघ होगा। तो यह संविधान का आपका प्रथम अनुच्छेद ही बताता है। ऑप्शन नंबर ए को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, यानी कि 12 नंबर, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष का बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, जीवी मावलंकर थे। कौन थे? जीवी मावलंकर का नाम आप सभी का जबान पर होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है 13 नंबर, शेर शाह सूरी का बचपन का नाम क्या था? देखिए शेर शाह सूरी के बचपन का नाम का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा फरीद खां था। क्या था? फरीद खां, इस बात को ध्यान रखिएगा। और जीटी रोड का निर्माण यानी कि शेर शाह सूरी ने ही करवाया था। और इसका मकबरा का बात किया जाए तो आप ही के बिहार सासाराम में स्थित है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोगों से, देख लीजिए 13 नंबर जो प्रश्न पूछा जा रहा है कि हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में क्या थे, सर्वप्रथम थे। तो ध्यान रखिएगा कपास। क्या? कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। ऑप्शन नंबर आप सभी लोग देख लीजिए, ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, कपास उत्पादन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी के लिए, देख लीजिए 14 नंबर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? तो देखिए प्रेस की स्वतंत्रता का बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, 19 के ए में दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है 15 नंबर, एक एक प्रश्न आपके लिए सिलेक्टेड प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। 1956 में राज्यों का पुनर्गठन करने से कितने राज्य बने थे आप सभी को बताना है, और कितने केंद्र शासित प्रदेश। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बने थे, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 16 नंबर, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। देखिए वैदिक गणित का अगर महत्वपूर्ण अंक का बात अंग का बात किया जाए तो शुल्क यानी कि सुलभ सूत्र का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है।
इतिहास से प्रश्न है। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? देखिए राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा, यह भारतीय संविधान के अगर भाग पूछा जाए तो भाग चार आप सभी लोग बता दीजिएगा, अगर अनुच्छेद पूछे तो आप लोग छत्तीस से इक्यावन बता दीजिएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए और देखिए राज्य के नीति निर्देशक कहाँ से लिए गए हैं, तो आयरलैंड के संविधान आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, आयरलैंड बहुत बार प्रश्न पूछा गया है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी के लिए, यानी कि अठारह नंबर, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? देखिए अगर क्षेत्रफल पूछा जाए कितना प्रतिशत है तो दो पॉइंट यानी कि चार प्रतिशत आप सभी लोग बता दीजिएगा, ठीक है ना। अगर बात किया जाए कि क्षेत्रफल के अनुसार भारत का क्रम, तो सातवां क्रम है पूरे विश्व भर में, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इसको। अगर इसके संपूर्ण क्षेत्रफल पूछ लिया जाए भारत का तो बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, यानी कि भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व ग्रहण किए गए हैं, अभी ही बताए हैं आर्य आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किए गए हैं, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी के लिए बीस नंबर, यानी कि वेदों की संख्या कितनी है? तो ध्यान दीजिएगा वेदों की संख्या कितनी है, चार, आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है, और ध्यान दीजिएगा सबसे प्राचीनतम वेद का बात किया जाए तो आप सभी लोग ऋग्वेद का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है आप सभी से कि निम्नलिखित में कौन एक संघ शासित प्रदेश नहीं है? देखिए लक्षद्वीप है, दादर नगर हवेली है, पुडुचेरी है, बाकी नागालैंड नहीं है, यह एक स्टेट है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए बाईस नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता को समाप्त करता है? देखिए अस्पृश्यता को समाप्त करने यानी कि छुआछूत को समाप्त किया गया है अनुच्छेद सत्रह यानी कि आर्टिकल सत्रह का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है तेईस नंबर, निम्नलिखित में से कौन से कर राजस्व सरकार द्वारा लगाए और एकत्र किए जाते हैं? तो देखिए आप सभी लोग ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, लैंड रेवेन्यू का नाम ध्यान रखिएगा, यानी कि भू राजस्व, क्या भू राजस्व यही कर है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब। चलिए आप सभी लोग कमेंट में आंसर जरूर बताइए, ठीक है ना। आपका ये समझ जाइए कि बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है आप सभी के लिए। अगला प्रश्न देख लीजिए, यानी कि प्रश्न नंबर चौबीस, निम्नलिखित में कौन सा एक केंद्र सरकार द्वारा लगाया और एकत्र किया जाता है लेकिन आय संघ और राज्य के बीच क्या किया जाता है, वितरित किया जाता है। देखिए तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जो यह कर लगाया जाता है option number B income tax, income tax का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोगों के लिए 25 नंबर, निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति से संबंधित है? देखिए नियुक्ति से संबंधित बात किया जाए तो आर्टिकल 75 का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। चलिए 26 नंबर प्रश्न है, शरीर की कोशिका में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित होता है? देखिए शरीर की कोशिका में ऊर्जा का संग्रहण जो होता है, ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, एटीपी होता है। क्या होता है? एटीपी के रूप में संग्रहित होता है, ठीक है। और बॉडी में ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका 27 नंबर, गौतम बुद्ध ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया था? देखिए गौतम बुद्ध ने अपना उपदेश सबसे पहले सारनाथ में दिया था और उनके उपदेश की भाषा क्या थी? तो पाली थी, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए अगला प्रश्न के लिए अगर हम लोग आगे बढ़े तो कह रहा है वायुमंडल में कितना प्रतिशत ऑक्सीजन है? तो ध्यान दीजिएगा 21.94% क्या है आपका ऑक्सीजन है, इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन को देख लीजिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न की तरफ अगर हम लोग बढ़ेंगे तो 29 नंबर प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता से लिया गया है, यानी कि न्यायपालिका किस देश के से लिया गया है, इस बात को आप सभी को बताना है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका का नाम ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न साइंस से है, इजी प्रश्न है कि हीरा का अपवर्तनांक। देखिए हीरा दुनिया का सबसे बड़ा कठोर पदार्थ है, इस बात को ध्यान रखिएगा, और यह कार्बन का अपरूप है और इसका अपवर्तनांक का बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा 2.24%, ठीक है ना। अगला प्रश्न है आप सभी का 31 नंबर, भारत में बुद्धि निर्माण बाढ़ चेतावनी प्रणाली लागू करने वाला प्रथम शहर कौन सा है? देखिए प्रथम शहर के लिए अगर बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, करंट से क्वेश्चन है, और देखिए कोलकाता का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी के लिए 32 नंबर, हमारे राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात बताना है। देखिए राष्ट्रीय ध्वज की अगर लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पूछा जाए तो तीन अनुपात कितना होता है, दो होता है, लेकिन यहाँ पर चौड़ाई और लंबाई का पूछा गया तो इसको उल्टा कर दीजिएगा तो दो अनुपात तीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, टंगस्टन का बना होता है। किसका बना होता है? टंगस्टन, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है ना।
और देखिए यहाँ पर आ गया अब आपके GS Magnet का लोगो, यानी कि GS Magnet Bihar police मद्य निषेध GK GS by Vijay sir. देखिए अगर इस GS Magnet channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो देख लीजिए प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट है और किस लेवल के प्रश्न हैं। आपके लिए एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर से इससे जुड़ जाइए। यह चैनल आपको बिहार पुलिस ही नहीं, बिहार पुलिस मत सॉरी बिहार पुलिस मद्य निषेध ही नहीं, बिहार पुलिस के लिए भी दर्दनाक यानी कि क्लास लेकर के आने वाला है, ठीक है ना। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए जल्दी से जल्दी। अगला प्रश्न है आपका चौंतीस नंबर। देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र की आर्थिक और सामाजिक परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए इसका मुख्यालय है आपका ऑप्शन नंबर यानी कि डी को ध्यान रखिएगा, न्यूयॉर्क में स्थित है। और संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को यह पूरी तरह से अस्तित्व में हो गया, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, यानी कि 35 नंबर, कौन सा राज्य भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित करेगा? देखिए करंट से भी प्रश्न है ये और इम्पोर्टेंट प्रश्न है, और इसके लिए आपका सही जवाब हो जाएगा केरल का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी के लिए, देख लीजिए 36 नंबर जो आपका प्रश्न है, डायनामाइट के आविष्कार निम्नलिखित में से कौन किए हैं? देखिए डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल का नाम ध्यान रखिएगा, और इन्हीं के सम्मान में नोबेल प्राइज दिया जाता है, जो विश्व का सबसे बड़ा प्राइज है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी से, देख लीजिए सैंतीस नंबर, भारत में पशुधन की गणना हर एक के बाद की जाती है, यानी कि कितने वर्ष के बाद की जाती है? तो ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, पाँच वर्ष के बाद, ठीक है ना, प्रत्येक पाँच वर्ष। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पे आते हैं अड़तीस नंबर, भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? देखिए यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है और भाषाई आधार पर पुनर्गठन का अगर बात किया जाए तो उन्नीस सौ यानी कि छप्पन आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। क्या ध्यान रखिएगा? उन्नीस सौ छप्पन। देखिए अगला प्रश्न आप सभी के लिए उनतालीस नंबर, ऊनी कपड़े शरीर को गर्म रखते हैं क्योंकि? देखिए आप सभी को बताना है किस कारण से यह गर्म रखते हैं, जल्दी से बताइए। तो ध्यान दीजिएगा उनतालीस नंबर प्रश्न के लिए आपका सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऊन उष्मा का कुचालक होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़, अगला प्रश्न है यानी कि चालीस नंबर आपका देख लीजिए, यानी सॉरी चालीस नंबर कितना नंबर प्रश्न है, सॉरी चालीस नंबर ही, प्लांक नियतांक की यूनिट क्या है? देखिए प्लांक नियतांक की यूनिट आप सभी को बताना है, तो जूल सेकंड आप सभी लोग ऑप्शन नंबर चार को ध्यान रखिएगा, ठीक है। इकतालीस नंबर प्रश्न है, किसी तरल पदार्थ की बूंद के गोलाकार रूप ग्रहण करने का कारण बताना है। देखिए इसके लिए आप सभी लोग ध्यान रखिएगा पृष्ठ तनाव, ऑप्शन नंबर बी को यानी कि दो को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है बयालीस नंबर, डॉक्टरों के द्वारा प्रयोग किए जाने वाला स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखिए आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यह सिद्धांत पर जो कार्य करता है यानी कि ध्वनि का यानी कि परावर्तन, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर तीन को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का तैंतालीस नंबर। तैंतालीस नंबर जो प्रश्न है यानी कि एक आदमी दस मीटर से दूर साफ नहीं देख पाता है क्योंकि, देखिए दस मीटर से दूर साफ नहीं देख देख रहा है तो कौन सा रोग उसके आंखों में उत्पन्न हुआ है? तो ध्यान दीजिएगा, निकट दृष्टि दोष जो होता है नज़दीक की वस्तु दिखाई देता है पर दूर की वस्तु दिखाई नहीं देता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, निकट दृष्टि दोष। और इस दृष्टि दोष को निवारण मतलब इस दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस के बने चश्मे का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। और दूरदृष्टि के लिए उत्तल लेंस के लिए उत्तल लेंस, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का चौवालीस नंबर, पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने का कारण। देखिए चोट लगने का कारण क्या है, जो पत्थर को चोट मारा जाता है, ठोकर मारा जाता है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि चार, प्रतिक्रिया, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए प्रश्न पर, यानी कि पैंतालीस नंबर, वायु की सापेक्ष आर्द्रता का मापन एवं रिकॉर्ड करने वाला उपकरण क्या है? देखिए यह जो उपकरण हो जाएगा आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, हाइग्रोमीटर का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर यानी कि बी यानी कि दो, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का, तारों के टिमटिमाने का कारण क्या है? देखिए तारों के टिमटिमाने का कारण क्या है आप सभी को बताना है, तो ध्यान रखिएगा यानी कि वायुमंडलीय अपवर्तन, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यानी कि चार, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का सैंतालीस नंबर, कांच की कौन सी किस्म तापरोधी है? देखिए आप सभी लोग कांच की कौन सी किस्म तापरोधी है आपको बताना है, तो पाइरेक्स का नाम ध्यान रखिएगा, पाइरेक्स कांच क्या है, तापरोधी होता है, ऑप्शन नंबर तीन को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोग अड़तालीस नंबर बताइए जल्दी से, जब वायु दाब मापी का पाठ्यांक सहरसा गिर जाए यानी कि अचानक गिर जाए तो किस बात का संकेत है? तो देखिए तूफान आएगा, ऑप्शन नंबर यानी कि देखिए तीन हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न क्या है आप सभी का उनचास नंबर, प्रतिरोध का मात्रक बताना है। देखिए प्रतिरोध का मात्रक होता है ऑप्शन नंबर ए यानी कि ओम का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे वाला प्रश्न है आपका पचास नंबर, निम्नलिखित में किन कणों में यानी कि कणीय तरंग की प्रवृत्ति पाई जाती है? तो ध्यान दीजिएगा यह जो प्रवृत्ति पाई जाती है किस प्रकार के तरंग में पाई जाती है, तो ध्यान दीजिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न क्या है, देखिए अगला प्रश्न आप सभी के लिए जो है इक्यावन नंबर, निम्नलिखित में कौन सा एक उपनिषेधवाद के उदय का अत्यधिक उपयुक्त कारण है? तो देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब आप सभी ऑप्शन नंबर ए को ध्यान दीजिएगा, औद्योगिक विकास। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का बावन नंबर, सिंधु घाटी की सभ्यता की अधिकती यानी कि अत्यधिक मोहरें निर्मित है। देखिए इसके जो अत्यधिक मोहरे हो जाएगा आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सेलखड़ी में निर्मित है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का, भूगोल शब्द का सर्वप्रथम बार प्रयोग किसने किया था? तो इरेटोस्थनीज, ऑप्शन नंबर बी आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का चौवन नंबर, भूगोल में क्रमबद्ध उपागम द्वारा प्रवर्तित किया गया, क्या किया गया आप सभी को बताना है। यानी कि देखिए भूगोल में क्रमबद्ध यानी कि उपागम द्वारा प्रवर्तित किया गया किसके द्वारा, तो आप सभी लोग ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, यानी कि अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है पचपन नंबर, निम्न में से कौन नाजीवाद का संस्थापक था? देखिए नाजीवाद का संस्थापक अगर पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर यानी कि बी एडोल्फ हिटलर का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। और नाजी पार्टी कहाँ की है? तो जर्मनी, इसके पहले पूछा गया था तीन सौ पैंसठ में। और इसके संस्थापक कौन थे? हिटलर। उन्नीस सौ इक्कीस में जर्मन पार्टी के रूप में बनाया था और यही पार्टी यानी कि नाजी पार्टी के रूप में उन्नीस सौ बाईस में परिवर्तित हो गई। ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आपका छप्पन नंबर, अमेरिका में स्वतंत्रता संग्राम के नेता कौन थे? देखिए अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम के नेता जो थे ऑप्शन नंबर यानी कि डी को ध्यान रखिएगा, वाशिंगटन। ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है संतावन नंबर, निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक तिलक ने लिखी है? देखिए तिलक के लिखी हुई पुस्तक क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी गीता रहस्य का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है अंठावन नंबर, पंद्रहवीं शताब्दी में कौन से व्यापारी सबसे पहले हिंद चीन पहुंचे? देखिए तो यह जो पहुंचे थे पुर्तगाली पहुंचे थे, ऑप्शन नंबर ए को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए उनसठ नंबर प्रश्न है, तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी? देखिए तृतीय बौद्ध सभा का बात करें तो ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, पाटलिपुत्र यानी कि पाटलिपुत्र में बुलाई गई थी। ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न क्या है आप सभी का साठ नंबर, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट किस अधिनियम को कहा जाता है आप सभी को बताना है। तो आसान सा प्रश्न है, ऑप्शन नंबर सी आप सभी लोग बता सकते हैं, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का आधार। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है आप सभी लोगों का, देखिए कह रहा है इकसठ नंबर, 1919 से 20 के दौरान दरभंगा राज्य में किसान आंदोलन का नेता कौन था? देखिए किसान आंदोलन का नेता जो थे आप सभी को ध्यान रखना होगा स्वामी विद्यानंद थे, न कि स्वामी सहजानंद, इस बात को ध्यान रखिएगा। दरभंगा में कौन थे? स्वामी विद्यानंद का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है बासठ नंबर, बारदोली सत्याग्रह में मुख्य भूमिका किसने निभाई? देखिए बारदोली सत्याग्रह 1928 में हुआ था, सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का तिरसठ नंबर, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के करों की वसूली के लिए जिम्मेदार था? तो देखिए समाहर्ता का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है चौंसठ नंबर, अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो यह जो नागरिक आंदोलन की शुरुआत किए थे ऑप्शन नंबर ए, ध्यान दीजिए मार्टिन लूथर किंग्स का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि मार्टिन लूथर किंग्स जूनियर का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे वाला प्रश्न है आप सभी का, यानी कि पैंसठ नंबर, सत्य शोधक समाज की स्थापना कब हुई थी? देखिए अगर इस समाज की स्थापना का बात किया जाए तो ज्योतिबा फूले के द्वारा किया गया था और ऑप्शन नंबर ए 1873 में, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है छियासठ नंबर, किस घटना ने राष्ट्रवाद की अवधारणा को जन्म दिया? तो राष्ट्रवाद की अवधारणा, सॉरी, राष्ट्रवाद की यानी कि अवधारणा का जन्म फ्रांस की क्रांति में हुआ था, यानी कि सत्रह सौ नवासी ईस्वी का जो क्रांति हुआ था इसी में हुआ था, और इसी क्रांति से स्वतंत्रता बंधुत्व का यानी कि नारा निकल करके सामने आया था, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए सड़सठ नंबर प्रश्न है, स्वामी दयानंद सरस्वती के विचार जिस पुस्तक में प्रकाशित है उस पुस्तक का नाम क्या है? तो Satyarth Prakash, option number D, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अड़सठ नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित यानी कि गलत है? सुमेलन क्या है? गलत है। देखिए कुंवर सिंह बिहार से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, यह क्या है? सही है। गलत पूछा गया है तो देखिए लक्ष्मीबाई झांसी से की थी, जबकि नाना साहेब अवध नहीं नागपुर से किए थे। कहाँ से? नागपुर से किए थे। और मोहम्मद यानी कि मौलवी अहमदुल्ला जो थे फैजाबाद। तो गलत पूछा है तो नाना साहिब ऑप्शन नंबर सी को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर, वास्को डिगामा ने भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। देखिए चौदह सौ अंठानवे का डेट आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे वाला प्रश्न है आप सभी का, यानी कि सत्तर नंबर, बिहार में पटना उच्च न्यायालय स्थापित किया गया था। देखिए इजी प्रश्न है, आप सभी लोग बता सकते हैं, तीन फरवरी यानी कि 1916 को। और मैं आप सभी से एक प्रश्न पूछता हूं, जल्दी से कमेंट में बताइए, पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? प्रश्न बन सकता है करंट से, जल्दी से आप सभी लोग कमेंट कीजिए, ठीक है।
चलिए आगे वाला प्रश्न अब आपसे करंट से ही शुरू होगा, क्योंकि करंट के भी प्रश्न आज के इस सेशन में हम 30 प्रश्न लेकर के आए हैं जो मोस्ट क्या है, मोस्ट क्या है, इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। देखिए अगला प्रश्न 70 नंबर है, 3 वर्षों में चीन का दौरा करने वाले पहले जी सेवन नेता कौन बने हैं? देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ओलाफ शोल्ज का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। और क्वेश्चन आपको साफ क्लियर ना देखे तो अपने वीडियो का क्वालिटी जो होता है कुछ समय के लिए ज़रूर बढ़ा लीजिएगा, ठीक है। चलिए 71 नंबर प्रश्न है, किस पैरामिलिट्री फोर्स में पहली बार दो महिला अधिकारियों को आईजी रैंक में पदोन्नत किया गया है? देखिए यह जो प्रश्न है और इस प्रश्न के लिए सही जवाब सीआरपीएफ ध्यान रखिएगा। और महिला से रिलेटेड प्रश्न है, यानी कि फीमेल से रिलेटेड प्रश्न है, पूछने की संभावना है, ध्यान रखिएगा। चलिए 72 नंबर प्रश्न है, किस देश ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए लैब मॉड्यूल यानी कि मैग्नेटियन लॉन्च किया है? देखिए अगर 72 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब का बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, यानी कि चीन। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? चीन। चलिए 73 नंबर प्रश्न है, हाल ही में किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने वेरीफाइड यानी कि अकाउंट के लिए शुल्क की घोषणा की है? देखिए बताइए कौन सा सोशल मीडिया है जो वेरीफाई करने के लिए, डाउनलोड करके वेरीफाई करने के लिए शुल्क लगा दिया है? तो देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, ट्विटर, ठीक है ना। चलिए आगे वाला प्रश्न है आपका 74 नंबर, किसे मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए अगर इस प्रश्न के लिए सही जवाब का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी को, यानी कि पुनीत राजकुमार, ठीक है। अगला प्रश्न 75 नंबर, किस राज्य ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की है? देखिए यह जो घोषणा करने वाला राज्य हो जाएगा, ध्यान रखिएगा यू यानी कि ओडिशा, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? ओडिशा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है 76 नंबर, बांग्लादेश के द्वारा मरणोपरांत फ्रेंड्स ऑफ यानी कि लिबरेशन वार सम्मान से किससे सम्मानित किया गया है? देखिए यह जो सम्मान पाने वाले व्यक्ति हो जाएंगे, आप सभी को ध्यान रखना होगा 76 नंबर के लिए ऑप्शन नंबर ए यानी कि एडवर्ड एम केनेडी का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए 77 नंबर प्रश्न है, भारत का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? देखिए भारत का यह एक्वा राज्य हो जाएगा, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर आप सभी लोग 77 के लिए यानी कि ऑप्शन नंबर यानी कि बी को ध्यान रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है आपका 78 नंबर, उत्तर भारत का पहला यानी कि डाटा सेंटर किस राज्य में स्थापित किया गया है? देखिए यह जो सेंटर स्थापित किया गया है 78 के लिए ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर आप सभी लोग यानी कि ए उत्तर प्रदेश, ठीक है। चलिए नवासी नंबर सॉरी उनासी नंबर प्रश्न है, न्यूजीलैंड में आगामी टी ट्वेंटी आई श्रृंखला के लिए भारतीय टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? देखिए यह जो भारतीय टीम के कप्तान बने हुए हैं, आप सभी को ध्यान रखना होगा, क्रिकेट से रिलेटेड प्रश्न है। और उनासी नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, हार्दिक पांड्या, ठीक है ना। चलिए अस्सी नंबर जो प्रश्न है आपका, हाल ही में किस कंपनी ने भारत का पहला यानी कि रेस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन यानी कि प्राप्त की है? देखिए ऑप्शन को आप सभी लोग ऑप्शन देख को आप सभी लोग आंसर बता सकते हैं कि अस्सी के लिए सही जवाब क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, टाटा स्टील कंपनी, ठीक है। चलिए इक्यासी नंबर जो प्रश्न है आपका, यानी कि देखिए टीपी राजीवन का दो नवंबर को निधन हो गया, वे किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थे? देखिए इस क्षेत्र का नाम आप सभी को बताना है कि किस क्षेत्र में वे प्रसिद्ध थे। तो ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, जो आपका इक्यासी नंबर प्रश्न हो जाएगा इसके लिए आपका सही जवाब की अगर मैं बात करूं तो इक्यासी के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, लेखन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है बेरासी नंबर, कौन सा भारतीय क्रिकेटर दुनिया का नंबर I T twenty I बल्लेबाज बन गया है? देखिए नंबर वन बल्लेबाज का नाम हो जाएगा सूर्या कुमार यादव का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए तिरासी नंबर प्रश्न है, सातवें भारत जल सप्ताह का थीम क्या है? देखिए यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग स्टार लगाइएगा, ठीक है। और तिरासी के लिए जो सही जवाब हो जाएगा सतत विकास और समानता के लिए जल का सुरक्षा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी से चौरासी नंबर, राष्ट्रीय एकता दिवस भारत में किसकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? देखिए जयंती आप सभी से पूछा जाए तो आप सभी लोग आसानी से बता सकते हैं। चौरासी नंबर के लिए सही जवाब option number A Sardar Vallabh Bhai Patel, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है पचासी नंबर, फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? देखिए किस जीत सॉरी देश ने जीता है आप सभी को बताना है। तो पचासी के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा स्पेन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है आप सभी का छियासी नंबर, भारत का पहला तैरता हुआ वित्तीय यानी कि साक्षरता शिविर किस शहर में आयोजित किया गया है? साक्षरता शिविर सॉरी साक्षरता शिविर किस यानी कि शहर में आयोजित किया गया है? देखिए छियासी नंबर जो प्रश्न है आपका ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, श्रीनगर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है सतासी नंबर, देखिए सतासी नंबर जो प्रश्न है, कौन सी कौन सी भारतीय फर्म मंगोलिया की पहली यानी कि ग्रीन फील्ड रिफाइनरी का निर्माण करेगी? देखिए यह जो निर्माण करेगी आप सभी को पता होगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सतासी के लिए? Option number A Megha engineering and infrastructure limited, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी के लिए अठासी नंबर, बैडमिंटन में किस भारतीय जोड़ी ने French open men's double doubles का खिताब जीता है? देखिए यह जो खिताब जीतने का काम किया है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का नवासी नंबर, वर्ल्ड एनर्जी यानी कि आउटलुक 2022 रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबल यानी कि इमिशन किस वर्ष तक अपने उच्चतम स्तर पर होगा? देखिए यह जो प्रश्न है इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ध्यान दीजिएगा नवासी नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर डी 2025, 2025 तक आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न नब्बे नंबर, ऑर्बिटल्स रेल कॉरिडोर भारत के किस राज्य में लॉन्च किया गया है? देखिए यह जो कॉरिडोर हो जाएगा ध्यान रखिएगा नब्बे के लिए ऑप्शन नंबर बी हरियाणा, कौन सा? हरियाणा राज्य, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है इक्यानवे नंबर, भारत के किस हवाई अड्डे को दुनिया का दसवां सबसे व्यस्त हवाई अड्डा घोषित किया गया है? देखिए दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर इक्यानवे के लिए यानी कि डी को ध्यान रखिएगा, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? दिल्ली, ठीक है। चलिए बानवे नंबर प्रश्न है, 9 नवंबर 2022 भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? देखिए यह जो स्थापना दिवस जो मनाया है ध्यान रखिएगा बानवे के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी यानी कि उत्तराखंड, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है तिरानवे नंबर, विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी करने वाला प्रशांत देश क्षेत्र का पहला देश कौन सा, कौन बनेगा? कौन बनेगा? फिर से प्रश्न को एक बार रिपीट कर लीजिए, विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी करने वाला प्रशांत क्षेत्र का पहला देश कौन बनेगा? देखिए पहला देश जो बनने जा रहा है ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए फिजी बनने जा रहा है, ठीक है ना। चलिए चौरानवे नंबर प्रश्न है, समृद्धि कर माफी योजना किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा जारी की गई है? देखिए यह जो जारी की गई है चौरानवे के लिए सही जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यानी कि सी दिल्ली, ठीक है। चलिए अगला नंबर प्रश्न है पंचानवे नंबर, विचारों की स्वतंत्रता के लिए 2022 सखारोव पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? देखिए पंचानवे के लिए जो सम्मान दिया गया है आप सभी लोग ध्यान रखिएगा यानी कि ऑप्शन नंबर डी यूक्रेन के लोगों को दिया गया है, ठीक है ना। चलिए छियानवे नंबर प्रश्न है, देखिए कैसा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य को 100% हर घर जल राज्य घोषित किया गया है? देखिए जो छियानवे नंबर प्रश्न है आपका ऑप्शन नंबर सी गुजरात का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा।
देखिए संतानवे नंबर प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने प्लेन लैंग्वेज एक्ट पारित किया है? देखिए प्लेन लैंग्वेज एक्ट जो पारित करने वाला देश बना है, आप सभी का नाम हो जाएगा उस देश का ऑप्शन नंबर ए न्यूजीलैंड का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है अंठानवे number, F I H pro league 2022 से 23 के लिए भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? देखिए यह हॉकी टीम के जो कप्तान बने हुए हैं आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, हम यानी कि हरन हर हरमनप्रीत सिंह, हरमनप्रीत सिंह का नाम ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आपका 99 यानी कि निन्यानवे नंबर, हाल ही में टेस्ला प्रमुख एलन मस्क ने किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का टेक ओवर किया है? देखिए टेक ओवर जो किया है निन्यानवे के लिए आप सभी को पता होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी कि ए हो जाएगा ट्विटर। ठीक है, सौ नंबर प्रश्न है, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा इसको। राज्यपाल से संबंधित अगर प्रश्न पूछा जाएगा तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सीवी आनंद बोस। ठीक है, और राज्यपाल की नियुक्ति जो होते हैं करते हैं राष्ट्रपति करते हैं। ठीक है ना, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न 101 नंबर और आज के आपके सेशन का यह लास्ट प्रश्न है, यानी कि लास्ट प्रश्न है। देखिए क्या है करंट सबसे यानी कि करंट के प्रश्न है, हाल ही में नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? देखिए यह जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आप सभी को ध्यान रखना होगा, 101 यानी कि 101 नंबर जो प्रश्न है आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, युवराज यानी कि सिंह का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। तो जैसा कि आपके 14 मई बिहार पुलिस मद्य निषेध एग्जाम के लिए वीवीआई इम्पोर्टेंट सेशन को इसमें हम लोग यानी कि कंप्लीट 101 प्रश्नों को कवर किए हैं, यानी कि इस सेशन के द्वारा हम लोगों ने 101 प्रश्न को कवर किए हुए हैं। जो प्रश्न आपके एग्जाम के पैटर्न यानी कि परीक्षा का जो पैटर्न है उस पैटर्न पे आधारित प्रश्न है। आप सभी लोगों का स्कोर इस सेशन में कितना हो पाया कमेंट में बताइए, सेशन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और प्रश्न को लेकर कोई डाउट है तो उसे भी डाल दीजिएगा कमेंट में, ज़रूर रिप्लाई आपको मिलेगा। ठीक है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, चूँकि आपको बता दें कि ग्यारह बज के पाँच मिनट पर आपका बिहार पुलिस मद्य निषेध के लिए एक महा मैराथन क्लास का आयोजन किया गया है, और यह क्लास जो रहेगा आपका यानी कि ध्यान रखिएगा यानी कि ढाई सौ प्लस क्वेश्चन हम लोग करेंगे अगर नेटवर्क साथ दे दिया तो, ठीक है, नहीं तो बाकी क्वेश्चन हम लोग रिकॉर्डेड तौर पर देख लेंगे, चूँकि मेरे यहाँ नेटवर्क का प्रॉब्लम रहता है। ठीक है ना, तो चलिए सेशन को समाप्त करते हैं और फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।